हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं इंटीग्रेशन एक्सरसाइज 7.4 का क्वेश्चन नंबर 7 देखते हैं क्या है। Find the integral of the function x minus one by under root x square minus one. इसका हमने क्या करना है, इंटीग्रेशन फाइंड आउट करना है। तो कैसे करेंगे देखो, इंटीग्रेशन का symbol x minus one upon में under root x square minus one d x, ये हमें यहाँ पे फंक्शन दे रखा है जिसका हमें इंटीग्रेशन करना है। इसको इंटीग्रेशन करने के लिए हम क्या करेंगे, एक सिंपल सा स्टेप है। ऊपर देखो x minus one है, x plus one हो, इस तरीके से एडिशन सब्ट्रैक्शन में फंक्शन दे रखे हो तो उनको सेपरेट कर लो। तो इसको मैं क्या लिख सकता हूं, integration x by under root x square minus one लिख सकता हूं, यानी डी एक्स, फिर minus integration one by under root x square minus one d x, ये लिख दिया हमने। ठीक है, अब इसका इंटीग्रेशन देखो कैसे होगा। सबसे पहले देखो यहां पे इसमें डिनोमिनेटर में क्या है, x square minus one, x square का क्या होगा डिफरेंशिएशन, टू एक्स ऊपर प्रेजेंट है। तो यहां पे क्या करेंगे हम, put x square minus one को हमने क्या पुट कर लिया, टी पुट कर लिया बच्चों। एक्स स्क्वायर का क्या हो जाएगा टू एक्स, वन का जीरो, और d x is equal to d t. मुझे चाहिए एक्स डी एक्स की value, x d x is equal to क्या आ गया, डी टी बाई टू। आ गया या नहीं आ गया, कोई दिक्कत नहीं है, यहां पे पुट कर लो। इंटीग्रेशन एक्स डी एक्स की जगह डी टी बाई टू और under root x square minus one को हमने क्या पुट किया था, टी आ गया, minus integration of one by under root x square minus one d x, इसका डायरेक्ट इंटीग्रेशन क्या होता है, माइनस का log of mod x plus under root x square minus one और प्लस में सी, क्योंकि ये मैंने करवा रखे हैं, फॉर्मूले बताया था क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के साथ, तो डायरेक्ट हम यहाँ पे फॉर्मूला पुट कर सकते हैं। अब इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करना है हमें, तो इसका इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा वो देख लो एक बार। इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, अंडर रूट टी को ऊपर लेके जाना पड़ेगा, तो क्या हो गया वन बाई टू बाहर, इसको लेके गए टी की power one by two d t, इसका इंटीग्रेशन माइनस में log of mod x plus under root x square minus one plus c, इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो क्या हो जाएगा, यहां पे देखो बच्चों ऊपर पावर गई है तो ये नेगेटिव होगा, इसमें वन ऐड करेंगे वन डिनोमिनेटर में आ जाएगा। देखो कैसे, वन बाई टू टी की minus one by two plus one और डिनोमिनेटर में माइनस का वन बाई टू प्लस वन और minus log of mod x plus under root x square minus one plus c. पता है आपको इंटीग्रेशन करते टाइम पावर में वन ऐड हो जाता है और जो भी पावर हो वही हमारी डिनोमिनेटर में। तो यहां पे क्या है, वन बाई टू टी की पावर ऊपर वन बाई टू, नीचे भी minus one by two plus one है, वन में से वन बाई टू गया वन बाई टू आ गया, तो वन बाई टू से वन बाई टू कट गया, minus log of mod x plus under root x square minus one plus c.
तो t की पावर वन बाई टू है तो t की जगह हम क्या लिखेंगे, x स्क्वायर माइनस वन इसका अंडर रूट और माइनस में log of mod x plus under root x square minus one plus c. ये हमारा क्या हो गया आंसर। समझ में आ गया, क्लियर है। t की power one by two, one by two का मतलब क्या है, अंडर रूट टी, और t की वैल्यू क्या थी, एक्स स्क्वायर माइनस वन, उसको हमने वापस पुट कर लेना है। कोई भी दिक्कत हो किसी प्रकार की तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, अदरवाइज nexa classes को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। व्हाट्सएप पे आप मुझे कमेंट करके स्क्रीनशॉट मार्क करके आप पूछ लेना, कोई भी डाउट हो, टाइम मिलते ही मैं आपको जरूर रिप्लाई कर दूंगा। Thank you students for watching nexa classes video.